नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Gurukul.com के इस चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे ट्वेल्थ क्लास हिंदी के फर्स्ट जो लेसन है बातचीत, और बातचीत का हम लोग जो है OBJECTIVE देखेंगे और बहुत ही बढ़िया तरीका से देखेंगे। इसमें तीस OBJECTIVE देखेंगे और ये तीस OBJECTIVE यदि आप अच्छा तरीका से देख लेते हैं तो फिर बातचीत चैप्टर से जितने भी OBJECTIVE आएंगे इन्हीं में से आएंगे, इसलिए आप अच्छा तरीका से इसको देख लीजिए। क्या है देखिएगा ध्यान से, बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है? तो याद रखिएगा बातचीत क्या है, एक निबंध है और इसके जो निबंधकार है कौन है, Balkrishna Bhatt है। कौन है? Balkrishna Bhatt है। उसके बाद जो है बातचीत पाठ किसका प्रतिनिधित्व करता है, यानी बातचीत जो पाठ है यह किस चीज़ का प्रतिनिधित्व करता है, तो व्यक्तित्व का प्रतिनिधित्व करता है यानी पर्सनालिटी का, और निबंध कला यानी जो ऐसे जो लिखने का जो कला है यानी उसका प्रतिनिधित्व करता है, और भाषा शैली का प्रतिनिधित्व करता है कि किस तरह से हमें किसी के सामने बातें करनी चाहिए, तो इसका इन तीनों का प्रतिनिधित्व करता है। तो देखिए यह बनाएगा क्वेश्चन कैसे, तो ए नंबर में व्यक्तित्व कर देगा, बी नंबर में निबंध कला, और सी नंबर में भाषा शैली, और डी नंबर में कह देगा कि इनमें से सभी, तो क्या होगा, इनमें से सभी। आगे है किन्हें भारतेंदु युग का साहित्यकार कहा गया है, तो भारतेंदु युग के साहित्यकार कहा जाता है किसको, Balkrishna Bhatt को। तो Balkrishna Bhatt जो होंगे वो भारतेंदु युग के लेखक भी कहे जाएंगे। इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो जो Balkrishna Bhatt है, भट्ट का जन्म जो है वह तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी को इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश में एक जिला है, जिला है जिसका नाम है इलाहाबाद। चूँकि अब तो नाम बदल गया है, प्रयागराज हो गया है, लेकिन याद रखिएगा प्रयागराज बनाएंगे या इलाहाबाद, तो यह इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ था और राज्य हुआ उत्तर प्रदेश। जन्म कब हुआ, तो तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी को। तो देखिए अच्छा तरीका से आप इसको नोट्स बना लेते हो, और यदि आपको इन ये जो है पीडीएफ आपको चाहिए तो आप कमेंट में जाइए और यस लिखिए, वहाँ पर आप अपना व्हाट्सअप नंबर दे दीजिएगा और उस व्हाट्सअप नंबर पर हम आपको पीडीएफ भेज देंगे। आगे जो है देखिएगा, इनका जन्म आ, हिंदी साहित्य का पिता किसे कहा गया है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी साहित्य का पिता कहा जाता है। और यह क्वेश्चन जो है बहुत बार रिपीट है। आगे है कि देखिएगा ध्यान से कि Balkrishna Bhatt का निधन, याद रखिएगा Balkrishna Bhatt का जो है निधन कब हुआ, तो बीस जुलाई उन बीस जुलाई 1914 ईस्वी को हुआ इनका निधन, यानी प्रथम विश्व युद्ध के समय इनका निधन हो गया, याद रखिएगा। अगला जो है हिंदी प्रदीप, याद रखिए हिंदी प्रदीप जो है नामक जो मासिक पत्रिका का संपादन किसने किया, तो Balkrishna Bhatt के द्वारा किया गया। और मैं आपको बता दूं तो किनके प्रोत्साहन पर किए थे, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के प्रोत्साहन पर ही यह हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका का संपादन इन्होंने किया। और यह किए थे कब, तो 1877 ईस्वी में, तो यह ध्यान में रखिएगा। आगे है, आगे देखिएगा, ध्यान से समझ लीजिएगा। कहा जा रहा है कि जो हिंदी प्रदीप मासिक पत्रिका कितने वर्षों तक चला, तो यह जो है हिंदी प्रदीप जो है मासिक पत्रिका जो है इन्होंने Balkrishna Bhatt ने इन्हें 33 वर्षों तक चलाया। याद रखिएगा, 33 वर्षों तक इन्होंने यह जो है पत्रिका चलाया। आगे है Balkrishna Bhatt की प्रमुख रचना, तो यह रचना जो है बहुत बार आया हुआ है, इसलिए आप अच्छा तरीका से इसको देख लो। तो रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान और गुप्त वैरी, उसके बाद जो है रसातल यात्रा भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है, उचित दक्षिणा और सद्भाव का अभाव। तो देखिए यह सात जो है रचना आप कंप्लीट कर लीजिएगा। आएगा कि सद्भाव का अभाव किसके द्वारा लिखा गया है, तो Balkrishna Bhatt के द्वारा। नूतन ब्रह्मचारी यह जो है बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, तो नूतन ब्रह्मचारी के लेखक कौन है, तो Balkrishna Bhatt. तो यह जो है सात अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो इससे एक क्वेश्चन हर साल आ रहे हैं। आगे देखिएगा Balkrishna Bhatt ने कुल कितने निबंध लिखा, यानी इन्होंने निबंधों की संख्या जो है एक हजार के आसपास लिखी थी, यानी एक हजार के आसपास इन्होंने पूरे निबंध को लिखा। और यह बहुत ही बड़ी चीज़ है कि किसी के लिए कि एक हजार निबंध लिखना, और इन्होंने एक हजार निबंध की रचना की थी। आगे जो है Balkrishna Bhatt के निबंध को कहा जाता है तो निबंध यानी भट्ट निबंध माला कहा जाता है। बातचीत में कौन सा समास है, तो बातचीत में जो है ना वह द्वंद्व समास है। याद रखिएगा बात और चित, तो बातचीत में द्वंद्व समास है। और मैं आपको बता दूं कि यदि समास का वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जो है पूरे समास का वीडियो मैंने आ, लिंक दे दिया है, वहाँ से आप अच्छा तरीका से देख सकते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक के द्वारा समास पहचानने का नियम बताया गया है। निम्न में से किसे 16 वर्षों तक मनुष्य मुख नहीं देखा, यानी निम्न में से किसने यानी जो है 16 वर्षों तक 16 वर्षों तक जो है मुंह नहीं देखा था, तो रॉबिन्सन क्रूसो जो है वह जानवरों के बीच रहे और 16 वर्षों तक वह मनुष्य के बीच नहीं रहे, तो यह भी जानवर के जैसा ही बातचीत वगैरह करने लगे थे। आगे देखिएगा ध्यान से, आगे क्या है, वास्तविक बातचीत कितने लोगों में होती है? तो केवल दो लोगों में वास्तविक बातचीत होती है। आगे है, दो या चार से अधिक लोगों में की गई बातचीत कहलाता है तो राम रमौल कहलाता है, यानी राम रमौल कहा जाता है दो से अधिक लोगों में, यानी दो या चार से अधिक लो, दो लोगों में जो होता है ना बातचीत, उसे वास्तविक बातचीत कहा जाता है। और दो से अधिक लोगों में की गई बातचीत को राम रमौल कहा जाता है। आगे जो है देखिएगा लास्ट जो है इसमें का, और हम अभी जो है तीस क्वेश्चन को कन्वर्ट करेंगे, इसलिए आप अच्छा तरीका से इसको देख लीजिए। आगे कहा जा रहा है आर्ट ऑफ कनवरसेशन का अर्थ है तो बातचीत करने की कला को आर्ट ऑफ कनवरसेशन कहते हैं। अगला हम लोग देखते हैं, अगला जो है सत्रह नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है देखिएगा ध्यान से। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि दो बुढ़ों, याद रखिए दो बुढ़ों की बातचीत का मुख्य प्रकरण क्या होता है? तो दो बुढ़ों की बातचीत का मुख्य प्रकरण यही होता है कि जमाने की शिकायत, यानी वह जमाना का शिकायत करेंगे लेकिन यह नहीं जानेंगे कि वह अपने समय में क्या किए थे, ये सारी चीज़ें वह नहीं कहेंगे। लेकिन वह जो है आज के बच्चे को देखेंगे, थोड़ा सा अगर अनबैलेंस अगर कोई काम कर रहे हैं तो वह जमाना का क्या करने लगेंगे, शिकायत करने लगेंगे। उसी तरह से दो बूढ़ियों की बातचीत का मुख्य भाव यही होता है कि बहू बेटी की गीला शिकवा, यानी बहू बेटी की जो गीला शिकवा है, गलतियां हैं, उन गलतियों को कहा जाए कि एक दूसरे से कहना ही दो बूढ़ियों की बातचीत का मुख्य भाव होता है। आगे है आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन सबसे अधिक पाया जाता है, तो आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन जो है ना वो सबसे अधिक पाया जाता है कहाँ के लोगों में, तो यूरोप के लोगों में आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन सबसे अधिक पाया जाता है। आगे है राम रमौल का अर्थ है तो बातचीत का कोई अर्थ न निकलना, यानी जब बातचीत का कोई अर्थ न निकलता है ना तो उसे कहा जाता है क्या, राम रमौल कहा जाता है। अगला जो है एडिसन का मत है, यानी एडिसन का मानना है कि असल बातचीत कितने लोगों में होगी, तो दो लोगों में, यानी दो लोग जब आपस में बात करते हैं तो उसे असल बातचीत यानी वास्तविक बातचीत कहते हैं। और यह कहना है किसका, तो एडिसन का कहना है। अगला जो है देखिएगा ध्यान से, अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर देखिएगा, सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसके गुण दोष प्रकट नहीं होता, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है बेन जॉनसन का है। यानी इसमें दो लोग जो है बातचीत के संबंध में बोले हैं, यानी एडिसन का कहना है कि वास्तविक बातचीत जो है दो लोगों में होती है, और उसके बाद जो है बेन जॉनसन का मानना है कि सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसके गुण दोष प्रकट नहीं होते, यानी जब तक व्यक्ति नहीं बोलेगा तो क्या आप उसके बारे में बता सकते हैं कि अच्छा है या बुरा है, ये आप नहीं बता सकते हैं। तो यानी बोलने से ही व्यक्ति के अच्छाई और बुराई के बारे में पता चलता है, और यह मानना है कि इनका बेन जॉनसन का। अगला है बातचीत करने की कला को कहा जाता है तो श्रीहद गोष्ठी कहा जाता है, यानी यह जो है यूरोप के लोगों में पाया जाता है बातचीत करने की कला सबसे ज़्यादा आर्ट ऑफ कनवरशेसन, और जिसे हम लोग श्रीहद गोष्ठी भी कहा जाता है। आगे है मनुष्य में वाक शक्ति न होती तो क्या होता। तो देखिए यदि मनुष्य में वाक शक्ति न होती ना तो सारी सृष्टि गूंगी प्रतीत होती, यानी सारा का सारा दुनिया जो है ना वह गूंगी प्रतीत होती, यानी कोई किसी से मतलब नहीं रखता और सब कोई एक कोने में लूंज पूंज बैठे नजर आते हैं। अगला जो है 25 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। 25 नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिएगा ध्यान से। 25 नंबर क्वेश्चन है कि शक्ति परम पूज्य मंदिर है, परमार्थ का एकमात्र सोपान है, बातचीत करने का साधन है। और यह जो है ना देखिए यह जो है करने का साधन है, तो यह जो है यह जो लिखा गया है किसके द्वारा, तो Balkrishna Bhatt के द्वारा। और आप यहाँ पर लिख लीजिएगा, ध्यान से समझ लीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा Balkrishna Bhatt. और यह जो है लिया गया है किस चैप्टर से, तो बातचीत चैप्टर से लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला जो है देखिएगा ध्यान से। अगला है मनुष्य के बातचीत का उत्तम तरीका क्या हो सकता है। तो मनुष्य के बातचीत का उत्तम तरीका आर्ट ऑफ कनवरशेसन हो सकता है, यानी आर्ट ऑफ कनवरशेसन जिसके पास होता है वह अपना जो भी जीवन शैली अच्छा से बिता पाता है। पर पंचात्मक संसार का बड़ा भारी आईना है और यह जो है हमारी भीतरी मनोवृत्ति, तो यह जो यह भी जो लाइन जो है ना, यह लाइन जो है लिया गया है किस चैप्टर से, तो बातचीत चैप्टर से। तो इसको आप अच्छा तरीका से कंप्लीट कर लीजिएगा। यह और उधर यानी दोनों जो है बातचीत चैप्टर से लिया गया है। जब दो व्यक्ति आपस में बात करते हैं तो क्या होता है, तो दोनों अपनी बातों को एक दूसरे के सामने कह सामने दिल खोल कर रखते हैं। यानी जब दो व्यक्ति आपस में बात करते हैं ना तो दोनों एक दूसरे के सामने अपने जो बातें हैं उस बातें को दिल खोल कर रखते हैं, यानी उस समय किसी प्रकार का कोई हिचकिचाहट वाला बात होता नहीं है, डरने वाला बात होता नहीं है। ईश्वर के द्वारा वरदान स्वरूप क्या है, तो वाक शक्ति जो है ईश्वर के द्वारा वरदान स्वरूप है। आगे है Balkrishna Bhatt के माता पिता का क्या नाम था। Balkrishna Bhatt के जो माता जो थी पार्वती देवी और पिता जो थे बेनी प्रसाद भट्ट। तो यहाँ तक यह OBJECTIVE कंप्लीट हुआ। 30 OBJECTIVE अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो बहुत ही अच्छा तरीका से आपका एग्जाम निकल पाता है। तो thanks for watching the video. मिलते हैं अगले वीडियो के साथ और तब तक के लिए धन्यवाद।